Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। अभी तक अपने इस यूट्यूब चैनल SKM study को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। जी हाँ, यहाँ पर हम लेके आए हैं कक्षा दसवीं हिंदी का पेपर 24 मार्च के लिए। अगर ये तैयार कर लेंगे सत्तर में सत्तर की प्यारे बच्चों मैं गारंटी लेता हूँ आपका कोई लाने से रोक नहीं सकता। लेकिन हाँ, बस आपको मेहनत करना है। जो नहीं समझ आ रहा है बिल्कुल कमेंट कीजिए, मैं आपका पूरा करवा दूंगा और पूरा 24 मार्च को सत्तर में सत्तर दिलवाने का मैं गारंटी लेता हूं। लेकिन हाँ, आपको मेहनत करना है हमारे साथ। हमारे साथ क्या करना है, आपको मेहनत करना है। एक भी प्रश्न को आपको छोड़ना नहीं है, क्लास टेंथ में है तो। तो चलिए, यहाँ पे आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय मिलेगा और सत्तर अंक का आपका पूरा पूरा टेंथ हिंदी का पेपर रहेगा, ठीक है। और पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित रहेंगे, इसलिए आप इसको पहले पढ़िएगा, उसके बाद प्रश्नों को हल करिएगा, ठीक है ना। चलिए, यहाँ पे हम सबसे पहले अति लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे और जो कि आपके यूपी बोर्ड एग्जाम में पूछे गए अति लघुत्तरीय प्रश्न हैं और इस बार आने की संभावना है, यानी कि संभावित प्रश्न है, ये अति लघुत्तरीय संभावित है और अगर इनको तैयार कर लेंगे तो जाहिर सी बात है आपका वहाँ पर अच्छा नंबर ज़रूर से ज़रूर आएगा, इसलिए आप इसको अच्छे से तैयार कर लें। तो यहाँ प्रश्न है, वट वृक्ष के रचयिता का नामोल्लेख कीजिए, यानी कि वट वृक्ष के रचयिता का क्या नाम है, उनका उल्लेख करने के लिए उन्होंने दिया है। तो वट वृक्ष के रचयिता रामधारी सिंह दिनकर हैं। वट वृक्ष के रचयिता का नाम उल्लेख कीजिए इन्होंने दिया है। तो वट वृक्ष के रचयिता कौन है? तो वट वृक्ष के रचयिता जो हैं वो हैं रामधारी सिंह दिनकर, जो हैं वट वृक्ष के रचयिता हैं। अगला प्रश्न है, गिरती दीवारें किस विधा की रचना है? जो गिरती दीवारें है यह क्लास टेंथ हिंदी के किस विधा की रचना है गिरती दीवारें? तो आपको सीधी सीधा बता देना है कि गिरती दीवारें नाटक विधा की रचना है। गिरती दीवारें किस विधा की रचना है? गिरती दीवारें नाटक विधा की रचना है। हर एक प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इन सभी प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिए। और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को यहाँ पे जोड़ा गया है, ऐसे प्रश्न जो कि आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में आएंगे और आने वाले हैं, केवल उन्हीं प्रश्नों को यहाँ पे मैंने ऐड किया है। अगला प्रश्न है, भेंट वार्ता विधा के लेखक का नाम लिखिए। भेंट वार्ता विधा के लेखक का नाम लिखिए। भेंट वार्ता विधा के लेखक का क्या नाम है? तो भेंट वार्ता विधा के लेखक का नाम है गिरिराज शरण अग्रवाल। गिरिराज शरण अग्रवाल कौन है? भेंट वार्ता विधा के लेखक है। भेंट वार्ता विधा के लेखक का नाम तो आपको सीधा बता देना है कि भेंट वार्ता विधा के लेखक का नाम गिरिराज शरण अग्रवाल। गिरिराज शरण अग्रवाल कौन है? भेंट वार्ता विधा के लेखक हैं। हर एक प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इन सभी प्रश्नों को आपको तैयार कर, कर लेना है और इससे बाहर आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में आएंगे भी नहीं, यही पूरा पूरा आएंगे। इसीलिए मैं आपसे बस यही कहूँगा कि आप सभी जितने भी यहाँ पे मैं आपको दे रहा हूँ सारे प्रश्नों को तैयार कर लेना है और 24 मार्च को आपको दिखा देना है कि मैं भी 70 में 70 ला सकता हूँ और हमारे अंदर भी ये लाने की औकात है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, पथ के सारथी किस विधा की रचना है? जो पथ के सारथी किस विधा की रचना है? तो पथ के सारथी हमारी संस्मरण विधा की रचना है। पथ के सारथी की विधा की रचना है तो पथ के सारथी संस्मरण विधा की रचना है। अगला यहाँ पे, जहाज का पंछी के लेखक का नाम लिखिए। जहाज का पंछी के लेखक का नाम लिखिए। तो जहाज का पंछी के लेखक ईला चंद्र जोशी हैं। ईला चंद्र जोशी कौन है? जहाज का पंछी के लेखक का नाम लिखिए। तो जहाज का पंछी के लेखक का नाम है ईला चंद्र जोशी। ईला चंद्र जोशी कौन है? जहाज का पंछी के लेखक हैं। अगला यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न क्या है? रानी केतकी की कहानी और कलम का सिपाही के लेखकों का नाम लिखिए। रानी केतकी की कहानी और कलम के सिपाही का लेखक का क्या नाम है? तो रानी केतकी की कहानी के लेखक का नाम मुंशी इंसाल्लाह खां व कलम का सिपाही के लेखक का नाम अमृत राय है। रानी केतकी की कहानी के लेखक का नाम क्या है? मुंशी इंसाल्लाह खां व कलम का सिपाही के लेखक का नाम है अमृत राय है। इसको तैयार कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके यूपी बोर्ड एग्जाम जो कि 24 मार्च को आपका पेपर है। सुबह के मॉर्निंग में यही पेपर में आएगा, इससे बाहर आएगा भी नहीं, इसीलिए आप इन सभी को तैयार कर लीजिए। अगला प्रश्न यहाँ पे, भारतेंदु के बाद प्रमुख ऐतिहासिक नाटककार का नाम लिखिए। तो भारतेंदु के बाद प्रमुख ऐतिहासिक नाटककार का नाम जो है वह है आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र के बाद प्रमुख ऐतिहासिक नाटककार श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं। श्री जयशंकर प्रसाद कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र के बाद एक प्रमुख नाटककार हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे, भारतेंदु युग का काल निर्धारण कीजिए। तो भारतेंदु युग का काल निर्धारण कब से कब है? तो हिंदी गद्य का वास्तविक इतिहास 1850 ईस्वी से आरंभ हुआ तथा 1900 ईस्वी तक चला और इसी काल को गद्य साहित्य का विकास हुआ और इसी में क्या हुआ? गद्य साहित्य का विकास हुआ। ठीक है, तो सीधा देगा कि भारतेंदु युग का काल निर्धारण, भारतेंदु युग को ही वास्तविक इतिहास भी कहा जाता है और इसी काल को गद्य साहित्य का विकास भी माना जाता है। तो आपको सीधा बता देना है कि हिंदी गद्य साहित्य का वास्तविक इतिहास 1850 ईस्वी से आरंभ हुआ तथा 1900 ईस्वी तक चला। इसी काल को गद्य साहित्य का विकास भी हुआ या फिर माना जाता है इसी को। अगला प्रश्न है यहाँ पे क्या है, प्रसाद युग के किसी एक नाटककार का नाम लिखिए। प्रसाद युग के किसी एक नाटककार को आपको क्या करना है, यहाँ पे नाम लिखने के लिए प्रश्न पूछा जाएगा, इसलिए आपको जितने भी यहाँ पे मैं आपको दे रहा हूँ सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम से जुड़ा हुआ है, इसलिए आप इन सभी प्रश्नों को तैयार कर लेंगे, इससे बाहर आपका आएगा भी नहीं। अभी आपको बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन वीडियो मिलने वाली है, इसलिए चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को दबा के शेयर कीजिए, बिल्कुल दबा के अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। तो जयशंकर प्रसाद और हरिकृष्ण प्रेमी शुक्ल युग के दो नाटककार हैं। तो शुक्ल युग के दो नाटककार कौन कौन हैं? जयशंकर प्रसाद और दूसरे हैं हरिकृष्ण प्रेमी। अगला प्रश्न यहाँ पे, किसी एक प्रसिद्ध आलोचक का नाम लिखिए। तो एक प्रसिद्ध आलोचक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी के युग प्रवर्तक आलोचक हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल कौन है? हिंदी के युग प्रवर्तक आलोचक हैं। चलिए अब देखते हैं हम लोग व्याकरण से रिलेटेड प्रश्न, और बहुत ही इंपॉर्टेंट व्याकरण से रिलेटेड प्रश्न है, इसलिए आप इन सभी प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिए। यहाँ पे है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए, यानी कि जो यहाँ पे शब्द दिए गए हैं इनके सभी के आपको पर्यायवाची लिखना है। अमृत का पर्यायवाची क्या होता है? अमीय, सुधा, पीयूष, अमी। अमृत का पर्यायवाची आपको सीधा बता देना है, अमीय, सुधा, पीयूष और अमी जो होता है यह हमारा अमृत का पर्यायवाची होता है। आंख का पर्यायवाची क्या होता है? दृगलोचन, चक्षु, अच्छी, नेत्र, नयन इत्यादि जो होता है यह हमारा आंख का पर्यायवाची होता है। ईश्वर का पर्यायवाची क्या क्या होता है? ईश, परमात्मा, परमेश्वर, प्रभु, भगवान, जगदीश, ये सभी सभी ईश का पर्यायवाची होता है, ईश्वर का पर्यायवाची होता है। अगला है कलम, कमल का पर्यायवाची। तो कमल का जो पर्यायवाची होता है शतदल, पुंडरीक, उत्पल, वारिज, कोकनद और सरसीज, ये जो है कमल का पर्यायवाची है। अगला है कोयल का। कोयल का पर्यायवाची क्या क्या होता है? पीक, कोकिल, परभृत, बसंत दूत इत्यादि जो है कोयल का पर्यायवाची है। अगला है उद्यान। उद्यान का पर्यायवाची क्या होता है? उपवन, कुसुमाकर, बगीचा, बाग, वाटिका उद्यान का पर्यायवाची होता है। उन्नत का पर्यायवाची क्या क्या होता है? तरक्की, प्रगति, ऊंचाई, पदोन्नति, उत्थान और अभिवृद्धि, अभ्युदय, उन्नयन, उन्नत का पर्यायवाची होता है। अतिथि का पर्यायवाची क्या होता है? अभ्यागत, मेहमान, पाहुना और आगंतुक जो है यह अतिथि का पर्यायवाची होता है। ठीक है, अगला है यहाँ पे हमारा तद्भव से रिलेटेड तद्भव तस्यम, जो कि आपका वहाँ पे यूपी बोर्ड परीक्षा 24 मार्च को पूछा जाएगा, इसलिए आप इन सभी प्रश्नों को पढ़ के ले जाना है। निम्नलिखित तद्भव शब्दों में से किसी दो के तत्सम रूप लिखिए। क्या है यहाँ पे तद्भव? अनजान। अनजान तद्भव का तत्सम क्या होता है? अज्ञान होता है। अमोल का क्या होता है? अमूल्य होता है। अंगुली का क्या होता है? उंगली होता है। ईख का इच्छू होता है। ओठ का ओष्ठ होता है और दूध का दुग्ध होता है। ऊपर का क्या होता है? ऊपरी होता है। और ऊँट का क्या होता है? उष्ट होता है। और हाँ, इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहां से इसका मॉडल पेपर आप डाउनलोड सकते कर सकते हैं। आपकी SKM study की ऑफिशियल वेबसाइट है SKM study classes dot com से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।